तो बच्चो हम कर रहे थे आपका क्लास 7 का 202324 का मिड टम का इवनिंग शिफ्ट का पेपर और इसमें हम Q7 तक कर चुके थे बच्चो आज हम करेंगे 7 ओन्वर्ट्स को तो इसमें Q8 है बच्चो किस पराक्रम के कारण पादपो को स्वयपोशी कहा जाता है इस पराक्रम का वर्णन कीजिए यानि दू टू विच प्रॉसस प्लांट इस कॉल्ड ऑ्टो ट्रोपिक एक्स्प्लेइन डैट प्रॉसस तो बेसिकली होता है क्या है बच्चो परकास संसलेशन या फोटो संथेसिस प्रॉसस के कारण हम प्लांट्स को ओ्टो ट्रोपिक या स्वयपोशी कहते हैं अब इसमें होता क्या है इसमें CO2 और H2 क्लोरोफिल की प्रेजैंस में C6H2O6 बनाते हैं ग्रीन लिव में और ऑ्क्सीजन गैस को छोड़ देते हैं या निंहीं की इसको ग्लुकोस को बनाते हैं और निकाल देते हैं इस प्रोसेस में बेसिकली यही चीज होती है इसी को हम फोटो सिंथेस कह रहेते हैं या परकार संसलेशन कह देते हैं फिर है आपका इसका अत्वा वाला भाग क्या आप इस बात से सहमत है कि सभी जीव को भोजन की आवशक nutrition requirement है body की पोशक के तत्व की जो requirement है body की वह पूरी होती है और हमारी body को क्या मिलता है अपनी body को energy मिलती है उसके रखरकाव के लिए जो चीजे जो nutrient ज़रूरी होते हैं वह मिलते हैं और कब डमेज हो जाए कुछ चीज हमारी body में तो उसे रिपेरिंग करने की शंता भी इसी पोशक गणिया किस से नूट्र Reynolds की वज़े से रिखे बिलती है है और हमारे life को carry-out करने में यह help करता है तो इसलिए हमें क्या कहना पड़ेगा कि बोजन कि आूए सकता सबी living organism को है और यह जरूरी है उनके लिए बचो ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं बचो कोश्चन 9 देख लेते हैं बचो कोश्चन 9 है आपका कि डिफाइन एन एलेक्ट्रिक फ्यूज डिफ्यूज को परिवासित कीजिए समझाइए कि एक सुरुक्षा पुरण के रूप में कैसे खाड़ यह करता है तो बचो क्या है एलेक्ट्रिक फ्यूज जो है एक सेफ्टी डिवाइस है होता क्या है कि जब जरुज से ज्यादा करण्ट आ जाता है तो क्या करता है यह जो वायर है वो हीट होना शुरू हो जाता और मेल्ट हो जाता है यानि हीट अप होने पर डरम होकर के पिखल जाता है और सर्किट को कर देता ब्रेक यानि कि तार्ज है टूट गया सर्किट ब्रेक हो गया तो आपका क्या होगा आपका current flow करना बंद कर देगा और आपका जो भी समान है वो जाएगा भच आपका ठीक है बचो ये एक main चीज है जो prevent करती है हमारे objects को जलने से ये खराब होने से बचो फिर इसका अत्वा वाला भाग उचो विद्धु चुम्बक के किनी तीन उपयोग बताईए यानि right any theory uses of electromagnets तो सबसे पहले चीज बचो electromagnet का use कहा होता है जहां पे हमें बड़े बड़े junkyards है यानि कि कबाड़ खाने है जहां पे बड़ी बड़ी गाडिया या metal scrap आता है थाकि उनमें से metals को extract करके एक जगह से दूसरी जगह डाला जा सके बचो फिर कहा होता ह बचो अगर कभी iron piece किसी की आख वगयरा में घुज जाया तो ऐसे case में doctors को के द्वारा से use किया जाता है तीसी चीज जो use होती है बचो आपके toys जो कुछ मेंगे toys होते हैं उसमें इसका स्तमाल किया जाता है ताकि आप उन toys से खेल सके बचो चलिए question number 10 देख लेते हैं question number 10 है यदि एक scooter दो मेंटर प्रती से कर रहा है तब एक मिनट में इसके द्वारा तै की गई दूरी ग्याद कीजिए find out the distance covered by a scooter in one minute if it is traveling at a two meter per second तो बच्चो speed क्या दीविए चाल क्या दीविए दो मीटर प्रती सेकेंड तो इस से हमें क्या पता चल रहा है बच्चो दूरी या distance क्या हो जाएगी एक सेकेंड में दो मीटर तो एक मिनट बराबर होता कितने 60 second का तो distance जो travel करेगा वो यानि दूरी जो travel करेगा कितनी 60 second में तो वो होगी 2 गुणा 60 तो यह आगी 120 meter बचो ठीक है यह इसका basic answer था फिर है question number 11 बचो question number 11 क्या कहता है a picture plant does not get all required nutrients from the soil in which they grow describe how it obtain nutrients not available in soil यानि घत पढ़नी के पोदे को मिट्टी से सभी पोशक्तत्व प्राप्त नहीं होते जिस्म से में वोगता है पढ़न कीजे फिर वे मिट्टी से अनुपलब्द पोशक्तत्वों को किस प्रकार प्राप्त करता है तो basically बच्चों उसमें अगर देखा जाए तो जो कुछ बेसिक रिकार्मेंट है जैसे की नाइकॉर्जन होगे फ्रस्प्रेस होगे और फिर जो digestive juices हैं उसे digest करते हैं और उसके nutrient को absorb करके उसके waste प्रोडक्टर से बार फैक देते हैं इस तरीके से यह पूरा process होकर के काम होता है ठीक है बचो तो बचो यह वाला part होता है यहाँ पे complete वीडियो का आशा करता आपको वीडियो अच्छी लगी होगी next वीडियो में क के remaining question answers को थेंक यू